हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो दोस्तों आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है rivers and lakes of Jammu and Kashmir. तो चलिए बिना किसी देरी के अपनी वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जो पहला क्वेश्चन आपको पूछा गया है वो है which rivers are involve in Indus water treaty. Indus water treaty आप सब जानते हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में साइन हुई थी। हम पंडित जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के जो प्रेसिडेंट थे उस टाइम अयूब खान, इन दोनों के बीच जो थी ये ट्रीटी साइन हुई थी। तो इसमें जो रिवर्स इन्वॉल्व हुई थी वो आपसे पूछा गया है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसमें जो वेस्टर्न रिवर्स इन्वॉल्व हुई थी वो थी इंदस, झेलम एंड चिनाब, और साथ ही साथ जो ईस्टर्न रिवर्स जो इसमें इन्वॉल्व हुई थी वो थी रावी, सतलुज एंड ब्यास। यानी कि टोटल जो थी सिक्स जो हमारी रिवर्स थी वो इसमें इन्वॉल्व थी। तो याद रखोगे नाम। तो क्या क्या नाम मैंने आपको बताए, वेस्टर्न रिवर्स जो थी इंदस, झेलम और चिनाब, और ईस्टर्न रिवर जो थी रावी, सतलुज एंड ब्यास। ठीक है, मूव करते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, भूलिएगा नहीं। साथ ही मुझे कमेंट्स में बताइए जो इंडस वाटर ट्रीटी है वो कब जो है साइन हुई थी, कौन सी डेट को साइन हुई थी, वो आपने बताना है। विद डेट, सिर्फ ईयर नहीं बताना है, विद डेट बताना है आपने। ठीक है, मूव करते हैं इसके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Point at which Kishan Ganga joins Jhelum, आपने वो पॉइंट बताना है जहाँ पर किशन गंगा जो है उसने झेलम को ज्वाइन किया था। ठीक है, वो पॉइंट जहाँ पर झेलम और किशन गंगा मिलते हैं, ये भी आप बोल सकते हो। ऑप्शंस आपके पास हैं दोमेल, सुंबल, नारानाग और नुब्रा वैली। तो राइट आंसर दोस्तों होप आपने मार्क किया होगा, नो दोमेल जो है इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, Domel is the point where Kishan Ganga joins Jhelum. Move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। फ्रॉम वेयर रावी रिवर जो तवी है वो ओरिजिनेट होती है। ठीक है, Tawi river originate from where, options आपको प्रोवाइडेड है, बताइए इसमें से जो राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा कैलाश कुंड ग्लेशियर। याद रखोगे कैलाश कुंड ग्लेशियर जो है वहाँ से तवी रिवर ओरिजिनेट होती है। ठीक है, भूलिएगा नहीं। मूव करते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है काफ़ी ईजी क्वेश्चन आप सबके लिए और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, which river is known as Vitasta in Sanskrit. Sanskrit में कौन सी रिवर का नाम जो है बितास्ता है। ऑप्शन आपको प्रोवाइडेड है, मार्क करिए अपना आंसर। जो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वो आपका होगा झेलम। झेलम रिवर को जो है बितास्ता के नाम से जाना जाता है इन संस्कृत लैंग्वेज। ठीक है, भूलिएगा नहीं। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which is the deepest lake in India. Deepest lake आपको बतानी है कि इंडिया की कौन सी है। तो दोस्तों आप सबको पता है मनसाबल जो है डीपेस्ट लेक है, और ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है दोस्तों, ये गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है, आप जम्मू एंड कश्मीर यूटी। ठीक है, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, याद रखोगे। इसी के साथ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which lake is situated at the foot foot hill of Mount Harmukh. Mount Harmukh के फुट हिल में कौन सी जो है लेक सिचुएटेड है वो आपसे पूछा गया दोस्तों। ऑप्शंस आपको प्रोवाइडेड है, मार्क करिए इसका आंसर। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है गंगाबल लेक। याद रखोगे गंगाबल लेक जो है वो फुट हिल्स ऑफ, याद रखोगे foot hills of Mount Harmukh, में सिचुएटेड है। याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होइएगा, माउंट हरमुख के फुट हिल में जो है गंगाबल लेक है। मूव करते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Neel Nag lake is literate, uh, is in which district? जो नील नाग लेक है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? आप इस तरह से याद रख सकते हो, जो नील नाग होते हैं वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है। हमने इस तरह से याद रखा है इसको कि जो बडगाम डिस्ट्रिक्ट में जो है वो नील नाग होते हैं, इस तरह से याद रख सकते हो आप। Neel Nag lake is situated in which district? That is Budgam district. ठीक है दोस्तों, मूव करते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। The Uri dam is located on which river in Jammu and Kashmir? तो आपने बताना है जो उरी डैम है वो कौन सी रिवर के ऊपर सिचुएटेड है। ऑप्शंस आपको प्रोवाइडेड है, करिए राइट आंसर इसका मार्क। जो इसका दोस्तों राइट आंसर होगा वो होगा झेलम, यानी कि उरी जो डैम है वो कहाँ पर सिचुएटेड है, कौन सी रिवर के ऊपर सिचुएटेड है, तो वो है झेलम रिवर के ऊपर। ठीक है, याद रखोगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। कमेंट्स में बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन जो है टोटल ठीक हुए दोस्तों। Which river is known as Suryaputri? Suryaputri के नाम से कौन सी रिवर को जाना जाता है, ये आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शंस आपको प्रोवाइडेड है, करिए इसका राइट आंसर मार्क। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रिवर तावी। तवी रिवर जो है उसको बोला जाता है सूर्यपुत्री के नाम से, याद रखोगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Tulbul navigation project was built on which lake? Tulbul navigation जो प्रोजेक्ट है वो कौन सी लेक पे ऊपर है, ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शंस आपको प्रोवाइडेड है दोस्तों, राइट आंसर करिए मार्क इसका आप। तो इसका जो दोस्तों सही आंसर है वो आपका है बुलर लेक, याद रखोगे। ठीक है, बुलर लेक जो है वहाँ पर कौन सा है, तुलबुल नेविगेशन प्रोजेक्ट वहाँ पर है, याद रखोगे ना। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which lake is located in route to Shri Amarnath ji cave? Amarnath cave की तरफ जा, जाते हुए रास्ते में जो लेक सिचुएटेड है वो कौन सी है दोस्तों, वो आपसे पूछा गया है। बताइए, ऑप्शंस आपको प्रोवाइडेड है, करिए आपका राइट आंसर मार्क। तो दोस्तों शेषनाग लेक जो है in route to Amarnath cave में सिचुएटेड है। ठीक है, on the route to Amarnath में जो रूट जाता है, रूट में कौन सी जो है लेक है, शेषनाग लेक, याद रखोगे। मूव करते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which river is known as Irawati? तो इरावती किस रिवर को बोला जाता है ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शंस आपको प्रोवाइडेड है, होप आपने इसका राइट आंसर मार्क भी कर दिया होगा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है रावी। रावी रिवर को जो है इरावती के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इरावती, याद रखिएगा। इसी के साथ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। काफ़ी इजी क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी है। Which is the largest fresh water lake in India? Largest fresh water lake आपको पूछा गया तो आप सब जानते हो वो है वुलर लेक। ठीक है ना, Wular lake is the largest fresh water lake in India.
मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Indus water treaty is a water sharing treaty between which countries? कौन से देशों में जो है ये है? आपको मैंने अभी बताया, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, ठीक है ना, याद रखिएगा। और कब मैंने आपसे पूछा है, इसकी जो डेट, एग्जैक्ट डेट आपने बतानी है, सिर्फ ईयर नहीं बताना है, एग्जैक्ट डेट आपने बतानी है इसकी कि जो है जब ट्रीटी साइन हुई थी तो कब हुई थी, ठीक है। इसके साथ नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है, which rivers are allocated to Pakistan for exclusive use? Pakistan को एक्सक्लूसिव यूज़ के लिए कौन सी जो रिवर्स हैं वो एलोकेट की गई हैं? तो दोस्तों वो है आपकी वेस्टर्न रिवर। तो वेस्टर्न रिवर मैंने आपको अभी ऊपर बताई थी, वो कौन कौन सी थी? चेनाब, झेलम और इंदस रिवर जो है वो वेस्टर्न रिवर्स हैं। और ईस्टर्न रिवर्स कौन सी हैं वो भी हमने ऊपर पढ़ी थी अभी। जो ईस्टर्न रिवर्स हैं वो है रवि, सतलुज और व्यास, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो ये थे हमारे टोटल कितने, 15 क्वेश्चन थे टोटल। तो बताइएगा कमेंट्स में आपके कितने क्वेश्चन दोस्तों सही हुए, ठीक है। <coughs> और इसकी जो पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आप अपनी टेलीग्राम ऐप में सर्च करिएगा AMKAY CLASSES, तो आपको हमारा चैनल दिख जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ज़रूर से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपकी तैयारी जो लगातार हमारे साथ बनी रहे, आपकी कोई भी वीडियो स्किप ना हो, ठीक है दोस्तों। अच्छे से प्रिपेयर करिए। All the best for your exam, keep preparing.